नमस्कार दोस्तों, हमारे देश में क्रिकेटर और फिल्मी कलाकारों को भगवान की तरह पूजा जाता है। बिना ये सोचे कि ये लोग इंसान हैं और हम जिस एक्टर या क्रिकेटर को जानते हैं, वो इमेज मीडिया के द्वारा बनाई जाती है, ना कि असलियत में ऐसे होते हैं ये लोग। असल ज़िंदगी में ये लोग आम इंसान से भी बदतर होते हैं। साउथ की एक एक्ट्रेस है जिसका नाम है लक्ष्मी राय, जिसका किसी समय पर महेंद्र सिंह धोनी के साथ में अफेयर था। अब उसने अपने अफेयर को लेकर एक स्टेटमेंट दिया है। लक्ष्मी राय ने कहा कि धोनी के साथ मेरा अफेयर एक दाग की तरह है, जो कभी साफ़ नहीं हो सकता। मैं जितनी भी कोशिश कर लूँ, लेकिन ये दाग कभी भी साफ़ नहीं हो सकता है। मैं जो बातें बोलना चाहती हूँ, उन्हें सुनकर हो सकता है मुझे बहुत सारी गालियाँ पड़े, ट्रोलर मेरे पीछे पड़ जाए, क्योंकि धोनी के करोड़ों चाहने वाले हैं और वो अंधभक्त बनकर उसे भगवान की तरह पूजते हैं। लेकिन अब बात चली है तो मैं अपने मन की बात मीडिया में रखूँगी। जिस महेंद्र सिंह धोनी को उसके फैंस भगवान की तरह पूजते हैं, वो एक अच्छा इंसान कहलाने का भी हकदार नहीं है। उसकी घटिया हरकतें ऐसी हैं जिन्हें मैं मीडिया पर बताऊँ तो शर्म से पानी पानी हो जाऊँ। लक्ष्मी राय ने महेंद्र सिंह धोनी के साथ में एक घटना का ज़िक्र किया। एक बार लक्ष्मी राय और धोनी किसी रेस्टोरेंट में डिनर करने के लिए गए थे, जहाँ पर मीडिया के कुछ लोग पहुँच गए। ये देखकर लक्ष्मी राय और धोनी दोनों अपना चेहरा छिपाने लगे और गाड़ी की तरफ़ चलने लगे। तभी लक्ष्मी राय टेबल से टकराकर वहीं पर गिर गई। लक्ष्मी की लेफ़्ट आईज के पास में चोट लगी। धोनी ने उसकी चोट देख ली थी, लेकिन फिर भी उसने लक्ष्मी राय को उठाने की जगह मीडिया से बचने की कोशिश करते हुए गाड़ी की तरफ़ दौड़ लगा दी। लक्ष्मी राय ने बताया कि उसे टेबल का कोना लगा था, जिसकी वजह से उसकी लेफ़्ट आँख के पास में चोट लगी और तीन टांके आए थे। भगवान का शुक्र था कि चोट आँख में नहीं लगी, वरना मैं हमेशा के लिए अपनी आँख खो बैठती। लक्ष्मी राय ने कहा कि धोनी पीआर के द्वारा मीडिया में अपनी इमेज चमका के रखता है। उसके ढेर सारे अफेयर थे, लेकिन अपने आप को लोगों में ऐसे शो करता है जैसे कितना बड़ा धर्मात्मा इंसान है या कितना महान है। वो हर तरह का नशा करता है, उसे अपने अलावा कोई दूसरा इंसान दिखता ही नहीं है। लक्ष्मी राय ने धोनी और उसके सगे भाई, बड़े भाई, उन दोनों के रिश्ते पर भी बात की। लक्ष्मी ने कहा कि धोनी वैसे दुनिया के लिए भगवान बने बैठे हैं, लेकिन उसका खुद का भाई आज भी दर दर की ठोकर खा रहा है, उसके लिए वो कुछ नहीं करता। लक्ष्मी ने कहा कि धोनी ने अपने भाई की मीडिया में ऐसी इमेज बना रखी है कि वो शराबी है, आवारा है। लेकिन चलो मान लिया कि धोनी का भाई नशा करता है, लेकिन उसकी फैमिली और उसके बच्चे, क्या वो भी नशा करते हैं? धोनी के पास इतना पैसा है कि क्या वो उन बच्चों को एक अच्छी ज़िंदगी नहीं दे सकता? दे सकता है, लेकिन धोनी न सिर्फ़ स्वार्थी है, बल्कि एक लालची और घटिया इंसान है। ये बात सच है कि धोनी स्वार्थी और लालची इंसान है, बल्कि जैसी इमेज मीडिया में धोनी की बनी हुई है, धोनी वैसा बिल्कुल भी नहीं है। धोनी बहुत बड़ा घमंडी इंसान है और इसका सबूत अभी दो तीन दिन पहले देखने को मिला। धोनी का एक छपरी फ़ैन पिछले दिनों धोनी के घर के बाहर पड़ा हुआ था, पाँच छह दिन से वहीं पर पड़ा हुआ था।
उसकी जिद थी कि वो धोनी से मिलकर ही अपने घर जाएगा। धोनी को भी ये बात पता चली कि एक फुट्टल बेरोजगार छपरी फ़ैन उसके घर के बाहर पड़ा हुआ है। ये तस्वीर देखिए। जैसे ही धोनी अपनी गाड़ी से घर के बाहर निकला तो छपरी फ़ैन उसके बिल्कुल नज़दीक पहुँच गया गाड़ी के पास। लेकिन धोनी ने अपनी गाड़ी नहीं रोकी और चला गया। छपरी फ़ैन अपने कुत्ते जैसा मुँह लेकर वहीं पर खड़ा रह गया। हालाँकि गलती उस छपरी फ़ैन की थी, वो बेरोजगारों की तरह चार पाँच दिन से धोनी के घर के बाहर क्यों पड़ा हुआ था। लेकिन अब सोशल मीडिया पर नेटिजन्स धोनी को घमंडी बताकर उसकी आलोचना कर रहे हैं। लोगों का कहना है कि धोनी को अपनी गाड़ी रोककर उसके साथ में एक फ़ोटो खिंचवा लेना चाहिए था। इससे धोनी का बहुत ज़्यादा समय बर्बाद नहीं होता। लेकिन धोनी ने अपने अहंकार में गाड़ी का शीशा भी नीचे नहीं किया और अपने फ्रेंड को, सॉरी, अपने फ़ैन को, सॉरी, अपने छपरी फ़ैन को इग्नोर करके आगे बढ़ गया।